Hi everyone, welcome back. एक बार फिर से आपको स्वागत है एक न्यू जॉब अपडेट पे। दोस्तों ये जॉब अपडेट आ रहा है आपका ROURKELA STEEL PLANT की तरफ से। जी हाँ दोस्तों, ROURKELA STEEL PLANT पे परमानेंट जॉब आ चुकी है। बात करता हूँ डिप्लोमा स्टूडेंट, बीटेक स्टूडेंट और आईटीआई स्टूडेंट के लिए बहुत ही बड़ी मौका है दोस्तों। स्टील प्लांट में यदि आप काम करना चाहते हो, बहुत सारे ब्रांच को मौका दिया गया है, जो कि बहुत ही दिन से इंतजार कर रहे थे कि ROURKELA STEEL PLANT का वैकेंसी कब आएगा। अभी आपको हाल ही में बोकारो स्टील प्लांट की तरफ से वैकेंसी आई थी, अब आ चुका है दोस्तों ROURKELA STEEL PLANT की तरफ से। कुछ ही टाइम बाद दोस्तों दुर्गापुर स्टील प्लांट की तरफ से भी वैकेंसी आने वाली है, तो तैयार रहिए। इस साल बहुत सारे वैकेंसी आपको लास्ट लास्ट में देखने को मिलेगी। और हर एक जॉब अपडेट पाना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल वाला आइकन को जरूर ऑन कर दीजिएगा। तो चलते हैं इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर और डिटेल बात करते हैं, क्या है एज लिमिट, कौन कौन से ब्रांच को मौका दिया गया है, कितना आपको यहाँ पे सैलरी वगैरह दिया जाएगा, डिटेल बात करेंगे दोस्तों। तो वीडियो पर बने रहेगा एकदम लास्ट तक, ताकि एक एक चीज़ आप लोगों को यहाँ पे समझने में दिक्कत ना हो।
तो ये रहा दोस्तों sail Rourkela का ऑफिशियल नोटिफिकेशन, देख सकते हो। सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे आ, पोस्ट की। तो सबसे पहला जो पोस्ट है वो आपका operator cum technician boiler operator S three के लिए वैकेंसी है, जिसमें वैकेंसी की बात करें तो टोटल सीट थर्टी नाइन रखा गया। माइनिंग फोरमैन एस थ्री की बात करें तो इसमें चौबीस पोस्ट रखा गया है। माइनिंग मेट की बात करें तो थर्टी फाइव पोस्ट रखा गया। फायर ऑपरेटर की बात करें तो यहाँ ट्वेंटी फाइव पोस्ट रखा गया। Attendant cum technician training H M B के लिए टोटल तीस पोस्ट रखा गया। अब बात करते हैं दोस्तों डिप्लोमा स्टूडेंट के लिए जो वैकेंसी रखा गया, बात पोस्ट की बात करें तो नाम है आपका ऑपरेटर कम टेक्नीशियन ट्रेनी। इस पोस्ट का काफ़ी दिनों से स्टूडेंट इंतजार करते हैं कि सेल में ऑपरेटर कम टेक्नीशियन का परमानेंट जॉब कब आएगा। तो सबसे पहले ब्रांच की बात करें तो मैकेनिकल को यहाँ पे मौका दिया गया, टोटल पंद्रह सीट रखा गया। मेट्रोलॉजी की बात करें तो पंद्रह सीट रखा गया। इलेक्ट्रिकल को अच्छा खासा मौका है, चालीस सीट रखा गया। बम्पर भर्ती है दोस्तों इलेक्ट्रिकल का, सबसे ज़्यादा सीट आप लोग इलेक्ट्रिकल वालों के लिए सीट है, तो अप्लाई जरूर कर दीजिएगा। सिविल के यहाँ पे यहाँ पे सिविल की बात करें दोस्तों, सिविल का यहाँ पे सिर्फ पाँच ही पोस्ट रखा गया, तो अच्छी बात है, अप्लाई जरूर कर दीजिएगा। एटलीस्ट यहाँ पे मौका तो गया है, पाँच ही सीट है, बट यहाँ पे सीट तो रखा गया है। वहीं बात करते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन के, तो पाँच सीट यहाँ पे रखा गया है। अब बात करते हैं दोस्तों आईटीआई स्टूडेंट के लिए, जिसमें अटेंडेंट कम टेक्नीशियन ट्रेनिंग के लिए परमानेंट जॉब यहाँ पे आया हुआ है। फिटर का यहाँ पे नौ सीट है, इलेक्ट्रीशियन का दस सीट है और मैकेनिस्ट का यहाँ पे बारह सीट रखा गया है। तो अच्छा खासा सीट है यहाँ पे अटेंडेंट कम टेक्नीशियन ट्रेनिंग को भी दिया गया है। अब बात करें तो दोस्तों यहाँ पे आपका क्वालिफिकेशन के बारे में, तो क्वालिफिकेशन की बात करें तो पोस्ट की बात करें तो असिस्टेंट मैनेजर सेफ्टी जो ई वन में पोस्ट है, इसमें एज लिमिट रखा गया अठारह से तीस साल। इसमें क्वालिफिकेशन की बात करें तो B B tech full time होना चाहिए, कोई भी ब्रांच से आप किए हो तो अप्लाई कर सकते हो। अच्छी बात है दोस्तों, कोई भी ब्रांच से आप लोग का होना चाहिए, ठीक है, तो आराम से आप अप्लाई कर सकते हो।
और बात करें दोस्तों यहाँ पे कुछ एक्सपीरियंस रखा गया, दो साल का यहाँ पे एक्सपीरियंस आप लोग से मांगा गया है असिस्टेंट मैनेजर के पोस्ट पे यदि आप अप्लाई करने वाले हो। बात करते हैं यहाँ पे परसेंटेज के, परसेंटेज की बात करें तो देखिए अनरिजर्व ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए 65 percent, S T S C departmental candidate के लिए यहाँ पे 55 परसेंट रखा गया। तो जितने भी स्टूडेंट के साथ कोई भी ब्रांच से यदि दो साल का एक्सपीरियंस हो तो इसको जरूर अप्लाई कर दीजिएगा। अब बात करते हैं दोस्तों operator cum technician boiler operation की, तो इसमें भी 18 से 30 साल रखा गया। देखिए मैट्रिकुलेशन यानी टेंथ के बाद, टेंथ के बाद तीन साल का फुल टाइम डिप्लोमा होना चाहिए, ठीक है। एनी डिसिप्लिन, कोई भी ब्रांच से यदि आपके कर, कर आपने करके रखा तो अप्लाई कर सकते हो। उसके लिए दोस्तों दूसरे नंबर पे आपके पास होना चाहिए first class boiler attendant certificate आप लोग का होना चाहिए, तो आराम से अप्लाई कर सकते हो। कोई भी आपके पास ब्रांच है डिप्लोमा का, बट आप लोग का यदि बॉयलर का सर्टिफिकेट है तो इसको अप्लाई कर सकते हो। आगे बात करें माइनिंग फोरमैन की बात करें तो इसमें आप लोग का मैट्रिकुलेशन चाहिए प्लस तीन साल का फुल टाइम डिप्लोमा होना चाहिए, प्लस दोस्तों आप लोग का वन वन ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए आपके पास, तो अप्लाई कर सकते हो। ग्रेजुएशन और डिप्लोमा दोनों ही स्टूडेंट इसको अप्लाई कर, अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। आइए अब बात करें तो दोस्तों ऑपरेटर कम टेक्नीशियन ट्रेनिंग, जो कि एस थ्री में आपका ज्वाइनिंग होगा। एज लिमिट की बात करें तो 18 से 28 साल यहाँ पे रखा गया। मैट्रिक के साथ साथ दोस्तों आप लोगों को तीन साल का फुल टाइम डिप्लोमा होना चाहिए किसमें, तो आ, बाकी बात करें तो mechanical, metallurgy, civil, electrical, electronics, जितना भी आप लोगों को ब्रांच को मौका दिया गया उनमें से किसी में भी आप लोगों के पास डिप्लोमा होना चाहिए तीन साल का। और परसेंटेज की बात करें तो देख सकते हो, और जैसे मैंने आपको बताया you are, OBC और ईडब्ल्यूएस के लिए पचास percent, S T S C candidate के लिए यहाँ पे चालीस परसेंट रखा गया। आप लोगों के पास है तो अप्लाई जरूर कर दीजिएगा। आइए अब बात करते हैं fire operator. Fire opera fire operator की बात करें तो एज लिमिट आपका 18 से 28 साल रखा गया। ग्रेजुएशन आपके पास होना चाहिए कोई भी स्ट्रीम में, और तीन साल का फुल टाइम डिप्लोमा आप लोग का होना चाहिए कोई भी डिसिप्लिन में, तो अप्लाई कर सकते हो। बट आपके पास सब ऑफिसर कोर्स होना चाहिए नेशनल फायर सर्विस कॉलेज से। अब बात करते हैं यहाँ पे अटेंडेंट कम टेक्नीशियन ट्रेनिंग, जिसमें एस वन में आपका ज्वाइनिंग होने वाला है। एज लिमिट की बात करें तो अठारह से अट्ठाईस साल रखा गया। आपका मैट्रिक के साथ साथ आईटीआई फुल टाइम होना चाहिए। कौन कौन से ट्रेड में, तो फिटर, इलेक्ट्रीशियन और मशीनिस्ट, जितने भी यहाँ पे ट्रेड को मौका दिया उसी में आप लोग का आईटीआई होना चाहिए। वहीं बात करते हैं attendant cum technician training HMV, जिसमें एस वन ग्रेड में आपका ज्वाइनिंग होगा। अठारह से अट्ठाईस साल एज लिमिट रखा गया। मैट्रिकुलेशन के साथ साथ दोस्तों हेवी मोटर व्हीकल आपके पास होना चाहिए, साथ ही साथ एक साल का एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए। देख सकते हो दोस्तों एक साल का एक्सपीरियंस लेना कोई बड़ी बात नहीं है, कहीं से भी आप ले सकते हो, ठीक है। यदि आप आपके पास यदि हेवी मोटर व्हीकल का लाइसेंस है तो आराम से इसको अप्लाई कर दीजिए। एक साल का एक्सपीरियंस आप आराम से कहीं से भी ले सकते हो। तो दोस्तों ये था कुछ एज लिमिट। जनरली दोस्तों मैंने जितना भी इंपॉर्टेंट था उसको मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस कर दिया। बाकी कुछ भी यदि आप लोगों का कुछ भी आप लोगों का प्रॉब्लम हो रहा है तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हो। अब बात करते हैं एज रिलैक्सेशन। एज रिलैक्सेशन की बात करें तो पाँच साल का आप लोग का एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा S T S C candidate को, तीन साल का आप लोग का ओबीसी को दिया जाएगा, ठीक है।
अब बात पे स्केल की बात करते हैं, यहाँ पे असिस्टेंट मैनेजर सेफ्टी की बात करें तो पचास हज़ार से लेके आप लोग एक लाख साठ हज़ार के बीच आप लोग का यहाँ पे सैलरी बनने वाला है, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों जो कि ऑपरेटर कम टेक्नीशियन बॉयलर के लिए जो कि एस थ्री में आपका ज्वाइन होगा उसके सैलरी की बात करें तो छब्बीस हज़ार छः सौ से लेके आपका अड़तीस हज़ार नौ सौ तीस आप लोगों का सैलरी बनने वाला है। माइनिंग मेट जो कि एस वन में आप लोगों का ज्वाइनिंग होगा उसमें पच्चीस हज़ार सत्तर रुपये से लेकर पैंतीस हज़ार सत्तर रुपये आप लोगों को दिया जाएगा। वहीं आप बात करें दोस्तों यहाँ पे फायर ऑपरेटर ट्रेनिंग की, जिसमें एस थ्री में आपका ज्वाइनिंग होगा, इसमें आप लोगों को सोलह हज़ार फर्स्ट ईयर दिया जाएगा, ठीक है। ट्रेनिंग के दौरान सेकंड ईयर आप लोगों को अठारह हज़ार तीन सौ दिया जाएगा। उसके बाद दोस्तों आप लोगों को परमानेंट जब कर दिया जाएगा तो जो भी आप लोग एस थ्री से एस थ्री के हिसाब से आप लोग का सैलरी बनता है वो सैलरी आप लोग को यहाँ पे दिया जाएगा। वहीं attendant cum technician training S one में जो आप लोगों का ज्वाइनिंग होगा उसमें भी आप लोगों को बारह हज़ार नौ सौ आप लोगों को फर्स्ट ईयर ट्रेनिंग में मिलेगा, सेकंड ईयर ट्रेनिंग में आपको पंद्रह हज़ार मिलेगा। Attendant cum technician training H M B यानी हैवी हैवी मोटर व्हीकल में जो आप लोग का एस वन एस वन में जो ज्वाइनिंग होगा उसमें सबसे पहले आप लोगों को बारह हज़ार नौ सौ फर्स्ट ईयर ट्रेनिंग के दौरान और पंद्रह हज़ार आप लोगों को सेकेंड ईयर ट्रेनिंग के दौरान दिया जाएगा, ठीक है। सबसे पहले दोस्तों आप लोग का कैंडिडेट जो भी आपका सेलेक्ट सिलेक्शन होगा सबसे पहले आप लोग का जॉब ट्रेनिंग होगा पीरियड ऑफ टू इयर्स का, टू इयर्स का सबसे पहले आप लोग का यहाँ पे दिया जाएगा आप लोग का ट्रेनिंग। ट्रेनिंग जब आप लोगों का खत्म हो होगा दोस्तों उसके बाद जो भी एस थ्री और एस वन ग्रेड में जब आप लोगों को परमानेंट बेसिक पे में जो भी आप लोगों का पे होगा जैसे छब्बीस छब्बीस हज़ार से लेकर अड़तीस हज़ार नौ सौ बीस रुपये के बीच आप लोगों का दिया जाएगा जो भी एस थ्री ग्रेड में ज्वाइनिंग होंगे। वहीं बात करें जो एस वन ग्रेड में जिन जिनका ज्वाइनिंग होगा उनको मिलेगा पच्चीस हज़ार सत्तर रुपये से लेकर पच्चीस हज़ार सात सौ के बीच आप लोग यहाँ पे सैलरी बनने वाला है। तो देख सकते हो दोस्तों अच्छा खासा यहाँ पे सैलरी होने वाला है। वहीं पर ईयर की बात करें जो आपको सी टी सी बनता है जो एस वन रेगुलर ग्रेड का होगा वो आठ लाख आठ लाख पैंसठ हज़ार तक दोस्तों आप लोग का सी टी सी यहाँ पे बनने वाला है, ठीक है, पर एनम, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बाकी जो भी लोकेशन के अनुसार दोस्तों आपका अलाउंस कैटेगरी वाइज आप लोगों को यहाँ पे दिया जाएगा, टी ए डी ए वगैरह आप लोगों को सब कुछ यहाँ पे मिलेगा। तो सैलरी भी आप लोग अच्छा खासा यहाँ पे दोस्तों देखने को मिल रहा है, तो अप्लाई जरूर कर दीजिएगा। मोड ऑफ सिलेक्शन की बात करें तो देख सकते हो यहाँ पे या इसका सिलेबस दे के रखा है, जो अटेंडेंट कम टेक्नीशियन ट्रेनी, जो हैवी हैवी मोटर व्हीकल, साथ ही साथ जो foreman cum fire engine driver का जो वैकेंसी है उसमें जो, जो आपका टेक्निकल नॉलेज बीस क्वेश्चन का पूछेगा। साथ ही साथ आप लोग का जनरल एप्टीट्यूड टेस्ट आप लोग का अस्सी नंबर का होने वाला है, ठीक है। तो आप लोग इसमें फोकस कीजिएगा जनरल एप्टीट्यूड टेस्ट में, क्योंकि अस्सी नंबर का आप लोग का वही पूछने वाला है। वही बात करते हैं उसके बाद जितना भी आप लोग का पोस्ट रहेगा उसमें पचास क्वेश्चन आप लोग का टेक्निकल से पूछेगा और पचास क्वेश्चन आप लोग का जनरल एप्टीट्यूड से पूछेगा, यानी इसमें फिफ्टी फिफ्टी का रेशियो होने वाला है। देखिए जितने भी कैंडिडेट यहाँ पे सीबीटी में सिलेक्शन होगा उनको इंटरव्यू के लिए वन is to three के रेशियो में यहाँ पे बुलाया जाएगा, यानी दोस्तों एक पोस्ट के लिए यहाँ पे तीन स्टूडेंट को यहाँ पे बुलाया जाएगा इंटरव्यू के लिए, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। दोस्तों यहाँ पे ध्यान दीजिएगा जितने भी फायर ऑपरेटर ट्रेनिंग के लिए भरने वाले उनके लिए कुछ यहाँ पे फिजिकल रखा गया है, इसको देख लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
और ये बात करें दोस्तों यहाँ पे आपका स्किल टेस्ट वगैरह होगा, जितना भी आप लोग जिस ट्रेड से अप्लाई कर रहे हो उनके लिए आप लोग का दिया जाएगा, आप लोग का ट्रेड टेस्ट यहाँ पे होने वाला, ठीक है। वहीं कुछ फिजिकल स्टैंडर्ड रखा गया है, उसको भी देख लीजिएगा, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जनरली सभी के सभी यहाँ पे पास ही हो जाते हैं फिजिकल स्टैंडर्ड में, ठीक है। अब बात करते हैं टेस्ट सेंटर का, तो आप लोग का कुछ टेस्ट सेंटर यहाँ पे रखा गया है, जैसे राउरकेला, भुवनेश्वर, कटक, विशाखापट्टनम, रांची, कोलकाता एंड रायपुर। और यहाँ बात करते हैं एप्लीकेशन फ़ी के बारे में, तो देख सकते हो एप्लीकेशन फ़ी रखा गया, जैसे असिस्टेंट मैनेजर के लिए आपको सात सौ रुपया देना होगा जनरल कैंडिडेट के लिए। वहीं S T S C, P W D and E S M candidate के लिए यहाँ पे दो सौ रखा गया। वहीं बात करते हैं ऑपरेटर कम टेक्नीशियन बॉयलर, ठीक है, माइनिंग फोरमैन और फायर ऑपरेटर ट्रेनी और ऑपरेटर कम टेक्नीशियन ट्रेनी के लिए पाँच सौ रुपये रखा गया। एस टी एस सी के लिए यहाँ पे डेढ़ सौ रुपये रखा गया। ये बात करते हैं mining mate attendant cum technician trainee और fireman cum fire engine driver trainee, attendant cum technician trainee heavy motor vehicle के लिए यहाँ पे जनरल कैंडिडेट के लिए तीन सौ रुपया और एस टी एस सी के लिए यहाँ पे सौ रुपये यहाँ पे फ़ी फ़ी रखा गया। आप net banking, credit card, ATM card, ठीक है, इसे आप इस इसको दे सकते हो जिस समय आप फॉर्म को अप्लाई कीजिएगा। करते हैं इसके अप्लाई प्रोसेस के बारे में। अप्लाई किस तरह कर सकते हो, तो सेल के करियर पे आपको जाना, वहाँ से अप्लाई कर सकते हो। जिससे हम मैंने आपको बोकारो स्टील प्लांट का अप्लाई करके देखा दिखाया था, बस उसी तरह इसको अप्लाई करना। बस अप्लाई का भी वीडियो मिलेगा, उसके लिए आप लोगों को चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, बेल आइकन को ऑन कर देना होगा, ठीक है। अब बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में। इसका ऑनलाइन स्टार्ट होगा छः नौ दो हज़ार बाईस से, क्लोजिंग डेट आपका तीस नौ दो हज़ार बाईस। उससे पहले आपको अप्लाई कर देना है, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अप्लाई का वीडियो आपको हमारे चैनल में देखने को मिल जाएगा, उसके लिए टेंशन मत लीजिए। तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, बेल आइकन को ऑन करना होगा। तो दोस्तों काफ़ी अच्छी खासी वैकेंसी है जो कि आपका ROURKELA STEEL PLANT की तरफ से निकला है, तो ज़रूर अप्लाई कर दीजिए, अच्छा मौका है। और कुछ भी इसके लिए डाउट लग रहा है तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा, आप लोगों को प्रॉपर रिप्लाई दिया जाएगा। तो मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।